नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर विपक्षी खेमे से आ रही है, जहां हाहाकार मचा हुआ है। दो कांग्रेस के बड़े लीडर जो यूपीए सरकार के दौरान वरिष्ठ मंत्री थे, वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। इस खबर से बवाल मचा हुआ है। लोग सोच रहे हैं इस कांग्रेस पार्टी को हो क्या गया है। अभी कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के एक पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं। इस शौक से कांग्रेस पार्टी उबरती नहीं है कि खबर आ जाती है कि Kamal Nath वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं, दिल्ली आ गए हैं। वो अकेले नहीं, साथ-साथ दर्जन भर एमएलए और वरिष्ठ कांग्रेसी वर्कर्स के साथ वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। कल की तारीख मुकर्रर की गई है, 19 तारीख को वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे और कांग्रेस की तरफ से कोई बयान नहीं आ रहा, कोई डिनायल नहीं आ रहा। यह भी खबर नहीं आ रही है कि सोनिया गांधी ने, राहुल गांधी ने Kamal Nath को मनाने की कोशिश की। मतलब जाता है तो जाओ, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारा ईगो, हमारा अहंकार हिमालय पर्वत से भी ज्यादा ऊंचा है। ऐसे ऐसे कई Kamal Nath और अशोक चव्हाण वो हमारे सामने कुछ टिकते नहीं है। इस एटीट्यूड से आप नेताओं को ट्रीट कर रहे हो। अभी ये दो दो शौक से आप उभरे नहीं, अब पंजाब से खबर आ गई। वरिष्ठ लीडर मनीष तिवारी वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। मामला सिर्फ सीट को लेकर के है कि वो अनंतपुर साहब से लड़े या लुधियाना से लड़े। मनीष तिवारी चाहते हैं कि लुधियाना से उनको उनका टिकट जो है कंफर्म किया जाए। भारतीय जनता पार्टी को पंजाब में बड़े-बड़े लीडर, बड़े-बड़े चेहरे की आवश्यकता है और कांग्रेस पार्टी बड़े आराम से, राहुल गांधी बहुत ही शौक से अपने बड़े-बड़े लीडर्स को खोने में उनको बड़ा ही गर्व महसूस हो रहा है। और इसलिए दो बड़े नेता, एक मनीष तिवारी और दूसरे आनंद शर्मा, जो हिमाचल से वो राज्यसभा के सांसद हैं, लेकिन उनकी भी खबर आ रही है कि वो भी भारतीय जनता पार्टी में आएंगे और इस बार लोकसभा के टिकट पे वो चुनाव लड़ने वाले हैं BJP की तरफ से। अब सवाल यह है कि ये सारी चीजें क्यों हो रही है। capital TV के दर्शकों को लगातार पिछले डेढ़ महीने से हम लोग कहते आ रहे हैं कि कम से कम पंद्रह बड़े वरिष्ठ कांग्रेसी लीडर्स वो उन्होंने फैसला कर लिया है कि वो कांग्रेस पार्टी को छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे। खबर कभी मध्य प्रदेश से आ जाती है, खबर कभी महाराष्ट्र से आ जाती है, खबर कभी पंजाब से आ जा रही है। अब साउथ का भी नंबर लगने वाला है और ईस्ट का भी नंबर लगने वाला है। बंगाल से भी एक बहुत बड़ा विकेट गिरने वाला है, जिसके बारे में आप सुनेंगे तो आप दंग रह जाएंगे। अब मनीष तिवारी तो वही जी ट्वेंटी टू, वो कांग्रेस पार्टी के अंदर एक गैंग खड़ा हो गया था जो राहुल गांधी के क्रियाकलापों से, उनकी कार्यप्रणाली से, उनके बर्ताव से नाराज थे। उनको लगता था कि भाई पार्टी जो है एक आदमी अपने कुछ छुटभैये यूनिवर्सिटी से निकले कुछ लोगों के साथ मैनेज कर रहा है, पुराने कांग्रेसियों की का महत्व पार्टी के अंदर खत्म हो गया है और वो उसमें बदलाव लाना चाह रहे थे। लेकिन बदलाव आएगा कैसे? खड़गे को एक रबर स्टैंप अध्यक्ष बना दिया गया, फैसले अभी भी सोनिया गांधी, राहुल गांधी हो रहे हैं। पार्टी को अभी चुनाव की तैयारी करना चाहिए था, लेकिन सारे लोग राहुल गांधी की यात्रा में पूरी एनर्जी लगा चुके हैं। पार्टी लोकसभा चुनाव में क्या कैसे गठबंधन करेगी, क्या करे, कोई भी फैसले में बड़े लीडर्स की कोई पूछ नहीं है। मनीष तिवारी पहले से नाराज थे और अब जितने भी लीडर्स वो जी ट्वेंटी टू के अंदर थे, उनको लग रहा है कि हमारी बातों को तो सुनी नहीं गई। तो राजनीति तो बहुत ही क्रूर चीज है। कुछ लोग उस समय पार्टी छोड़ के निकल गए और जो लोग बच गए वो बिल्कुल राइट टाइम पे राहुल गांधी को झटका देने के लिए ये टाइमिंग चूज किया है कि चुनाव से पहले एक एक दिन में, एक एक दिन में, दो दो दिन में इस तरह के शौक कांग्रेस पार्टी को वो देते रहेंगे। मनीष तिवारी पुराने कांग्रेसी हैं, ऐसे वैसे नहीं। वो एनएसयूआई के भी अध्यक्ष रहे, राष्ट्रीय अध्यक्ष, यूथ कांग्रेस के भी रहे और वो दो हज़ार नौ में चुनाव जीत के आते हैं लुधियाने से, और वो सूचना और प्रसारण मंत्री अभी जैसे इस सरकार में अनुराग ठाकुर की हैसियत है उसी तरह की हैसियत थी, और उससे पहले वो कांग्रेस पार्टी के नेशनल स्पोक्स पर्सन थे। पेशे से वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के ये वकील हैं और कांग्रेस पार्टी के लिए उनके परिवार का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
लेकिन अचानक से ये खबर जब आ रही है कि वो छोड़ने जा रहे हैं तो ये तो एक बड़ा शौक है। लेकिन कुछ कांग्रेसी लीडर्स मीडिया वालों को बता रहे हैं कि देखिए उनके जाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो निगोशिएट करना चाह रहे हैं, मामला सिर्फ यहीं पे फंसा हुआ है कि वो इस वक्त आनंदपुर साहब के सांसद हैं, वो लुधियाना चाहते हैं, तो ये थोड़ी छोटी मोटी चीजें ये तो एडजस्ट हो जाती है। कल Kamal Nath ज्वाइन करेंगे, दो दिन के बाद मनीष तिवारी ज्वाइन करेंगे। और खबर ये भी आ रही है कि आनंद शर्मा, आनंद शर्मा CongressParty के राज्यसभा के अंदर अभी सबसे बेहतरीन स्पीकर में से एक है, कॉमर्स मिनिस्टर रहे, गांधी परिवार और उनके परिवार में बहुत घनिष्ठता बताई जा रही है, लेकिन फिर भी ये सारे लोग पार्टी छोड़ छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं, वो भी चुनाव से ठीक पहले। आधा दर्जन तो संख्या बड़े लीडर्स की हो ही गई है, चीफ मिनिस्टर्स, कैबिनेट मिनिस्टर्स, राज्यों में मिनिस्टर्स जो रह चुके हैं, इस तरह के बड़े-बड़े लीडर्स छह से ज्यादा तो हो ही गए हैं अभी, और ये जो लिस्ट है वो काफी लंबी है। आनंद शर्मा और मनीष तिवारी के BJP में आने से भारतीय जनता पार्टी को बड़ा फायदा होगा पंजाब के चुनाव में। पंजाब में अभी अकाली दल के साथ भारतीय जनता पार्टी का कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं बन रहा है। अकाली दल अभी उसी पुराने फ्रेमवर्क में काम कर रही है कि एक जूनियर पार्टनर की तरह भारतीय जनता पार्टी को ट्रीट करे। भारतीय जनता पार्टी वो टाइम ले रही है और भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक दूसरी राय भी बन रही है कि यहाँ पे अगर हम एक दो सीट लेकर के आ भी जाते हैं तो कोई उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अगर हम बड़े-बड़े लीडर्स, बड़े-बड़े चेहरे को मैदान में उतार करके चुनाव लड़ते हैं तो क्या पता प्रधानमंत्री मोदी के वेव में हमारा संगठन वो खड़ा हो जाए और आगे चल के जिस तरह से CongressParty खत्म हो गई है, जिस तरह से अकाली दल जो है बिल्कुल अपने निचले स्तर पे आ चुका है, तो आम आदमी पार्टी वर्सेस BJP वहां पे आगे फ्यूचर में रहे, इसके लिए जरूरी है कि सारी सीटों के ऊपर भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवार को खड़ा करे। क्या स्ट्रेटजी बनती है उसके तहत मनीष तिवारी, इवन सिद्धू, नवजोत सिंह सिद्धू, ये सारे लोग अभी नंबर लगाए हुए हैं भारतीय जनता पार्टी की ओर। अब देखना यह होगा कि CongressParty के अंदर से इसको लेकर के क्या जवाब मिलता है। जवाब मिलना नहीं है। अशोक चौहान जब भारतीय जनता पार्टी में आ रहे थे तो कांग्रेसी बड़बोले नेता, उन्होंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता, Kamal Nath आने वाले हैं, उनसे कोई बातचीत नहीं है। और वैसे मैं आपको बता दूं, मनीष तिवारी के ऑफिस से यह कहा गया है कि नहीं नहीं नहीं, अभी कोई इस तरह की बात नहीं है। Kamal Nath भी यही कह रहे हैं, इस तरह की बात नहीं है। कुछ दिन पहले तक अशोक चौहान भी कह रहे थे ऐसी बात नहीं है। कारण, कारण बस ये है कि अनटिल अनलेस राजनीति में जब तक आप आधिकारिक तरीके से उसकी घोषणा नहीं होती है तब तक इसको, इस खबर की पुष्टि कोई नहीं करता। लेकिन खबर साफ है कि भारतीय जनता पार्टी CongressParty को शॉक थेरेपी दे रही है। हर एक दिन दो दिन के बाद बड़े-बड़े चेहरे भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। इससे दो चीजें लग रही है। एक, CongressParty के अंदर जो वरिष्ठ लीडर्स हैं उनको राहुल गांधी के नेतृत्व में न भरोसा है और ना ही उनके बर्ताव से वो प्रसन्न है। उनको लगता है कि उनको एक डेडवुड की तरह, एक यूजलेस ग्रुप की तरह उसको ट्रीट किया जाता है कि चलो भाई इन लोगों की वजह से CongressParty बर्बाद हुई है। इस मानसिकता से राहुल गांधी इन लोगों को ट्रीट कर रहे हैं। दे आर फीलिंग एलियनेटेड, इसलिए वो पार्टी छोड़ रहे हैं। दूसरी वजह और दूसरा संकेत वो बिल्कुल साफ है कि कांग्रेस की नैया डूब रही है। तो राजनीति तो राजनीति है, हर कोई राजधानी मेल के ऊपर जो है वो बैठना चाहता है। विनिंग साइड में रहना राजनीति का सबसे बड़ा फलसफा है कि आप जहां भी खड़े हो जीत उधर हो, ये तभी आप राजनीति में आगे बढ़ सकते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी की जीत ये कांग्रेस के नेता भी देख रहे हैं, इसलिए वो राहुल गांधी को छोड़कर प्रधानमंत्री मोदी के बैंड वैगन में सवार हो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं। आप देखते रहिए capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।